Extend parallel tool को इस्तेमाल करने के लिए पहले वह सेगमेंट सेलेक्ट करें जिसे एक्सटेंड करना चाहते हैं। फिर एक्सटेंड पैरेलल टूल पर क्लिक करें। अब यहाँ जितना आप सेगमेंट को बढ़ाना चाहते हैं वह टाइप करें। हम यहाँ चार इंच लिखकर ओके करेंगे। यहाँ यह देखें कि एंगल को फॉलो करते हुए लाइन को आगे बढ़ाया गया है। यदि हम यहाँ नेगेटिव वैल्यू डालेंगे तो लाइन कंटूर के अंदर की तरफ़ चली जाएगी।